नमस्कार मसक्रूरू, बिमारी कैसे होती है? हम बिमारियों को खुद से कैसे पैदा करते हैं? बिमारिया दो तरह की होती हैं. पहली है संक्रामक. ये दूसरे जीवों का एक हमला है. आप किसी के भोजन हैं या किसी का घर हैं. तो ये अलग मसला है कि उन्हें बम से उड़ाने की जरुरत पड़ती है. लेकिन मैं महसूस करता हूँ कि आज दुनिया में केवल 25 से 30 प्रतिशत बिमारियां ही संक्रामक प्रकृति की हैं. बाकी सब स्थाई हैं. यानि लोग खुद ही पैदा कर रहे हैं. वो अपनी तरह की बिमारियां पैदा करने में व्यस्त हैं. मुझे लगता है कि हर साल लोग तरह-तरह की बिमारियां सामने ला रहे हैं ताकि डॉक्टर आए दिन परिशान होते रहें. तो कोई इसे कैसे प्रकट करता है? हमें ये समझना चाहिए कि मानफ शरीर की हर एक कोशिका जीवन और स् ही वही कोशिकाएं मृत्यू के लिए भी बनाई जाती हैं. जब समय आएगा, तो ये सिस्टम को एक खास तरीके से खत्म करना शुरू कर देगा. तो वहाँ जीवन, खुशाली और स्वास्त के लिए भी निर्देश हैं और मृत्यू के लिए भी निर्देश हैं. अगर खत्म करने के लिए काम करने लगती हैं. क्योंकि किसी तरह से उन्हें वो संदेश मिलाएं. आप उन्हें स्पष्ट संदेश नहीं भेज रहे हैं कि मैं स्वस्त जीना चाता हूँ, मैं अच्छे से जीना चाता हूँ. ये संदेश वहाँ पर नहीं है. आज अगर आप किसी क medical साक्ष मौझूद है कि आप पूरी तरह से खुद को रासाइनिक जहर दे रहे हैं तो जब आप खुद ही अपने आपको जहर दे रहे हैं तो शरीर की कोशिकी संरचनाओं को क्या संदेश मिलेगा वो संदेश हर जगा पहुँचता है और अगर उनमें से दो प्रतिशत ने भी ये भरोसा कर लिया कि आप मरना चाहते हैं क्योंकि आप जहर पी रहे हैं तो वो उसके लिए काम करना शुरू कर देंगी अब कई तरह की गतिविधियां हैं कोशिकाओं का एक समू आपकी भलाई के लिए काम कर रहा है नाराजगी, क्रूत, डर, चिंता ये सब वो सहर हैं जो आप पीते हैं लेकिन उमीद करते हैं कि कोई और मरे जीवन ऐसे काम नहीं करता अगर आप पीते हैं तो आप मरेंगे तो क्योंकि हम आज हर चीज किष्टों में कर रहे हैं इसलिए हम मर भी किष्टों में रहे हैं इसी को बीमारी कहते हैं डॉक्टर्ज हमें स्वस्थ रहने के लिए कैसे प्रोच साहिद कर सकते हैं देखे सबसे महत्वपून बात ये है कि व्यक्ति को अपने स्वास्थ और खोशाली के लिए प्रतिबध किया जाए उन्हें प्रतिबध होना ही चाहिए उनमें प्रतिबधता है ही नहीं मैं अस्पतालों के बाहर देखता हूँ कि स्वास्थ कर्मी खड़े ओकर सिगरेट फूंक रहें कैसे वो किसी और को अपने स्वास्थ के प्रतिबध करा सकते हैं पहली बात तो ये कि व्यक्ति खुद अपने स्वास्थ और खोशाली के लिए प्रतिबध होना चाहिए अगर वो प्रतिबध है तो इसको लेकर सचेत हो जाएगा कि क्या खाना है क्या नहीं खाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है अगर ये उसके जीवन में आ जाता है तो आधी समस्याएं दूर हो जाएंगी फिर किसी भी विशेश बिमारी जिससे वो पीडित है उसके लिए विशेश साहता दी जा सकती है झाल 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 झाल